आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
अंबेडकर जयंती को देखते हुए पुलिस ने डायवर्जन प्लान बनाया है। 14 अप्रैल को शहर में रात को खुलने वाली नो एंट्री नहीं खोली जाएगी। इसके साथ ही ग्वालियर हाईवे से शहर में 14 अप्रैल से 18 अप्रैल तक भारी वाहनों की एंट्री नहीं होगी। एसएसपी सुधीर कुमार के अनुसार ट्रैफिक डायवर्जन 14 अप्रैल की शाम 4 बजे से लागू रहेगा।
अंबेडकर जयंती को देखते हुए पुलिस ने डायवर्जन का प्लान बनाया है। 14 अप्रैल को शहर में रात को खुलने वाली नो एंट्री नहीं खोली जाएगी। इसके साथ ही ग्वालियर हाईवे से शहर में 14 अप्रैल से 18 अप्रैल तक भारी वाहनों की एंट्री नहीं होगी। एसएसपी सुधीर कुमार के अनुसार ट्रैफिक डायवर्जन 14 अप्रैल की शाम 4 बजे से लागू रहेगा। 14 अप्रैल रात 11 बजे खुलने वाली नो एंट्री नहीं खुलेगी। 15 अप्रैल रात 11 बजे खुलने वाली नो एंट्री रात 2 बजे से सुबह 5 बजे तक के लिए खुलेगी। 16 व 17 अप्रैल की रात भी व्यवस्था इसी तरह रहेगी। नो एंट्री रात को 2 बजे से सुबह 5 बजे तक ही खोली जाएगी। बाहरी डायवर्जन आगरा दिल्ली हाईवे पर वाहन प्रतिदिन की तरह चल सकेंगे। आगरा और मथुरा के बीच यातायात सुचारू रहेगा। फिरोजा से ग्वालियर और जयपुर की तरफ जाने वाले वाहन रुनकता से दक्षिणी बाईपास होते हुए जाएंगे। अलीगढ़ से फिरोजाबाद की तरफ जाने वाले वाहन खंदौली में मुड़ी चौराहे से एतमादपुर होते हुए एनएच पर आएंगे। जलेसर एटा की तरफ से आने वाले सभी वाहन मुड़ी चौराहे से एतमादपुर या खंदौली होते हुए गंतव्य तक जाएंगे। रामबाग से अलीगढ़ की तरफ जाने वाले भारी वाहन, तीन पहिया वाहन और चार पहिया हल्के वाहन कुबेरपुर से यमुना एक्सप्रेसवे होते हुए या एतमादपुर से मुड़ी होते हुए जा सकेंगे। रामबाग चौराहे से यमुना एक्सप्रेसवे खंदौली कट के बीच वाहनों का आवागमन बंद रहेगा। शाहदरा चुंगी से टेढ़ी बगिया की ओर वाहन नहीं जाएंगे। वाहनों को कुबेरपुर यमुना एक्सप्रेसवे होते हुए गुजारा जाएगा। फतेहाबाद की तरफ से आने वाले भारी वाहन शहरी क्षेत्र में प्रवेश नहीं करेंगे। वाहन रिंग रोड होते हुए अपने गंतव्य तक जाएंगे। शमशाबाद की तरफ से आने वाले भारी वाहन एकता पुलिस चौकी से 9 फुटा मार्ग होते हुए तोरा पुलिस चौकी के पास निकलेंगे। एनएच टू पर चलने वाले भारी वाहन शहर में प्रवेश नहीं करेंगे। सभी एंट्री पॉइंट्स पर पुलिस तैनात रहेगी। आंतरिक डायवर्जन चिम्मनपुरी चौराहे पर अधिकारी और आयोजक आएंगे। सभी के वाहन आगरा फोर्ट रेलवे स्टेशन की पार्किंग में खड़े होंगे।
बिजलीघर चौराहे से कोई वाहन मदीना होटल तिराहे की तरफ नहीं आएगा। वाहन आगरा फोर्ट स्टेशन के सामने से गुजारे जाएंगे। विक्टोरिया पार्क अमर सिंह गेट की तरफ से वाहन बिजलीघर चौराहे की तरफ नहीं आएंगे। बिजली घर से संचालित होने वाली बसें 14 अप्रैल की दोपहर 2 बजे से 15 अप्रैल की सुबह 8 बजे तक रामलीला ग्राउंड से संचालित होंगी। बिजलीघर चौराहे से बुद्ध विहार औलिया रोड बिजली घर की तरफ वाहन नहीं आएंगे। सदर भट्टी मीना हुसैनी से कोई वाहन मदीना होटल तिराहे की तरफ नहीं आएगा। रावली मंदिर के सामने से कोई वाहन काजीपाड़ा की तरफ नहीं जाएगा। हाथीघाट से कोई वाहन दरेसी नंबर एक व दो की तरफ नहीं जाएगा। फ्रीगंज से वाहनों को धुलियागंज की तरफ नहीं जाने दिया जाएगा, बैरिकेटिंग की जाएगी। एसएन इमरजेंसी तिराहे से कोई वाहन फव्वारे की तरफ नहीं जाएगा। शोभा यात्रा के समय धाकरान चौराहे से सदर भट्टी व कलेक्ट्रेट से सदर भट्टी के बीच सामान्य यातायात भी बंद रहेगा। ईदगाह बस स्टैंड से संचालित होने वाली बसें एमजी रोड पर नहीं आएंगी। एनएच टू से आने वाली बसें यमुना किनारा बालूगंज पुलिस चौकी क्लब चौराहे से सुल्तानपुरा होकर ईदगाह बस स्टैंड पर आएंगी। इसी प्रकार जयपुर से आने वाली बसें फतौली नहर से मलपुरा खेरिया मोड़ होकर ईदगाह आएंगी। ईदगाह बस स्टैंड से संचालित होने वाली बसें एमजी रोड पर नहीं आएंगी। एनएच टू से आने वाली बसें यमुना किनारा बालूगंज पुलिस चौकी क्लब चौराहा से सुल्तानपुरा होकर ईदगाह बस स्टैंड पर जाएंगी। जयपुर से आने वाली बसें पथौली नहर से मलपुरा खेरिया मोड़ होकर ईदगाह आएंगी। हरिपर्वत चौराहे की तरफ से आने वाले वाहनों को शोभा यात्रा के दौरान सुभाष पार्क तिराहे पर रोक दिया जाएगा। इसी प्रकार मधुनगर से आने वाले वाहनों को माल रोड कैंट स्टेशन की तरफ से आने वाले वाहनों को क्लब चौराहे पर रोक दिया जाएगा। पुलिस लाइन मार्ग पर हनुमान मंदिर के पास वाहनों को रोका जाएगा। नामनेर ग्वालियर मार्ग की तरफ से आने वाले वाहनों को शोभा यात्रा के दौरान रोका जाएगा। सी न्यूज के लिए विजय बघेल की रिपोर्ट।